दोस्तों अभी तक हम जो प्लास्टिक बोटल का यूज करते हैं पीने के पाने के लिए वो नोन बायो डिग्रेडेवल होती हैं और इन प्लास्टिक की बोटल को हम बन टाइम ही यूज कर सकते हैं मतलब अगर मैं एक पानी की बोटल खरीता हूँ और उसमें पानी को पीने के वाद अगर मैं उस बोटल को फैंक दिता हूँ इसका मतलब यह है कि मैं ना उसे वन टाइम ही यूज किया और अब यह बोटल जो है वो कई हजारों साल लगा देगी डीग्रेड होने में जिससे हमारा जो नेचर है वो काफी ज़्यादा इफेक्ट होगा इसी तरह से अगर हम देखें तो डेली कितनी ज़्यादा बोटल को पानी पीने के वाद भैंक दिया जाता होगा तो आप अनुमान भी नहीं लगा सकते कि इस तरह से जो हमारा नेचर है वो कितना ज़्यादा इफेक्ट कर रहा होगा इस तरह पर अब घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि Skipping Rock Lab ने एक ऐसी खोज की है जो कि नेचर के लिए बरदान की तरह सावित होगी Skipping Rock Lab ने प्लास्टिक बोटल का वेस्ट अल्टरनेटिव डून लिया है और वो है Edible Water Bottle जो कि देखने में एक बाटर बबल की तरह है Edible Butter Bottle में एक कैपसूल का यूज किया जाता है जिसका नाम है Oho जो कि 100% Bio-Degredable है मतलब इससे नेचर पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता Oho के अंदर पानी या फिर और भी कोई ट्रिंग को स्टोर किया जा सकता है और डिफ्रेंट डिफ्रेंट फ्लेवर्स को भी स्टोर किया जा सकता है Oho एक edible membrane है जो कि seaweed से बना हुआ है इसकी सबसे खास वात यह है कि आपको simply edible butter bubble को मुह में डालना है और automatic ही वो मुह में जाते ही पानी बन जाएगा और आप ऐसा भी कर सकते हैं कि उसके ऊपर जो seaweed का capsule बना हुआ है उसको उसके अंदर hole करके भी पाने को पी सकते हैं यह आप पे depend करता है इसके अंदर आप कई तरह के flavors को भी स्टोर कर सकते हैं और buy-in, drink, soft drinks वगएरा को भी स्टोर इसली कर सकते हैं तो यह एक बहुत ही एक अच्छा solution निकाला हुआ है skipping rock lab ने बाटर वोटल को जो कि प्लास्टिक बाटर वोटल सी उनको replace करने का एक natural way से एक natural तरीके से जो की 100% biotic gradable है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो please like कर देना और आपको कोई वीडियो से related doubt है या query है तो आप comment box में comment करके हमें बता सकते हैं